चंद्रयान 3 से फिर खुशखबरी आई है। चांद के चारों तरफ चक्कर लगा रहा चंद्रयान 3 का प्रोपल्शन मॉड्यूल परमाणु तकनीक से ऊर्जा हासिल कर रहा है, यानी वह कई सालों तक चांद के चारों तरफ चक्कर लगाता रहेगा। अंतरिक्ष और चंद्रमा के नए रहस्यों को उजागर करता रहेगा। इसरो की तरफ से नई खबर आई है। चंद्रयान 3 का प्रोपल्शन मॉड्यूल यानी पीएम परमाणु तकनीक यानी न्यूक्लियर तकनीक, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के जरिए ऊर्जा हासिल कर रहा है। एक अंग्रेजी अखबार को दिए गए बयान में एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन अजित कुमार मोहंती ने इस बात की पुष्टि की। अजित कुमार ने कहा कि भारत का न्यूक्लियर सेक्टर इसरो के इस महत्वपूर्ण अंतरिक्ष मिशन में शामिल था। जब इस बारे में इसरो वैज्ञानिकों से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि प्रोपल्शन मॉड्यूल में दो radioisotope heating units, radioisotopes heating units RHU हैं। यह एक वॉट की ऊर्जा पैदा कर रहा है। इस, इससे यान को चलते रहने के लिए जरूरी तापमान मिल रहा है। चंद्रयान 3 से जुड़ी कुछ ताज़ा खबरें। चंद्रयान 3 ने चांद के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंडिंग की। यह भारत का तीसरा चंद्र मिशन था। चंद्रयान 3 का प्रोपल्शन मॉड्यूल परमाणु तकनीक से ऊर्जा हासिल कर रहा है। यह कई सालों तक चांद के चारों तरफ चक्कर लगाता रहेगा। चंद्रयान 3 के लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान से दोबारा संपर्क नहीं हो सका है। इसरो के वैज्ञानिक विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर को जगाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इसमें कामयाबी नहीं मिली है। चंद्रयान 3 के लैंडर पर चंद्रा का सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट चेस्ट चंद्र सतह की तापीय चालकता और तापमान को मापेगा। चंद्र भूकंपीय गतिविधि उपकरण आईएलएसए लैंडिंग स्थल के आसपास की भूकंपीयता को मापेगा। लैंगमुयर प्रोब एलपी समय के साथ निकटस्थ प्लाज्मा घनत्व का अनुमान लगाएगा। चंद्रयान 3 भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा नियोजित तीसरा चंद्र अन्वेषण मिशन है, चंद्रयान 2 के बाद। सॉफ्ट लैंडिंग गाइडेंस सॉफ्टवेयर में आखिरी मिनट की गड़बड़ी के कारण लैंडर के सॉफ्ट लैंडिंग प्रयास को सफल ऑर्बिटल इंसर्शन के बाद विफल कर दिया गया था। सॉफ्ट लैंडिंग को प्रदर्शित करने के लिए एक और चंद्र मिशन प्रस्तावित किया गया था। चंद्रयान 3, चंद्रयान 2 का मिशन रिपीट किया गया, रिपीट मिशन ऑफ चंद्रयान माइनस दो, लेकिन इसमें चंद्रयान 2 की तरह ही एक लैंडर और रोवर शामिल है।
इसमें कोई ऑर्बिटर नहीं है। इस अंतरिक्ष यान को 2023 में प्रक्षेपित करने की योजना की पूरी तैयारी कर 2022 में कर ली गई थी। अंतरिक्ष यान के प्रक्षेपण के लिए रॉकेट भी तैयार कर लिया गया था। इसे 14 जुलाई 2023 में लॉन्च किया गया। चंद्रयान विल लॉन्च्ड इन 2023। चंद्रयान 3 के लैंडर में केवल चार थ्रॉटल सक्षम इंजन है। चंद्रयान 2 पर विक्रम के विपरीत, जिसमें पाँच आठ सौ न्यूटन इंजन है, जिसमें पांचवें को एक निश्चित जोर के साथ केंद्रीय रूप से लगाया गया था। Four throttleable engines in Chandrayaan 3। इसके अतिरिक्त चंद्रयान 3 लैंडर एक लेजर डॉपलर वेलोसीमीटर एलडीवी से लैस है। लार्सन एंड टुब्रो कंपनी की एरोस्पेस यूनिट ने चंद्रयान 3 के लॉन्च व्हीकल के लिए जरूरी कंपोनेंट्स की सप्लाई की थी। इसके अलावा यान का बूस्टर सेगमेंट इंजीनियरिंग सेक्टर की इसी बड़ी कंपनी के द्वारा तैयार किया गया था। बीता अगस्त महीना देश के लिए बड़ा कीर्तिमान रचने वाला साबित हुआ था। दरअसल 23 अगस्त 2023 को भारत के चंद्रयान 3 ने चंद्रमा पर सफल लैंडिंग की थी और दुनिया ने इसी सराहना करते हुए तारीफ की थी। खास बात यह है कि चंद्रमा के south pole, moon south pole पर यान उतारने वाला भारत दुनिया का अकेला देश बना है। चांद पर इतिहास रचने के इस मिशन में Indian space research organisation ISRO के साथ ही देश की कई बड़ी-बड़ी कंपनियों की भूमिका रही। इसरो के अधिकारियों के अनुसार चंद्रयान 3 मिशन के सभी तीन उद्देश्य हासिल कर लिए गए हैं, जिनमें चंद्रमा की सतह पर सुरक्षित सॉफ्ट लैंडिंग, चंद्रमा पर घूमने वाले रोवर का प्रदर्शन और चंद्र सतह पर वैज्ञानिक प्रयोग शामिल हैं। चंद्रयान 3 मिशन की उपलब्धि के संबंध में किरण कुमार ने कहा, बड़े अर्थों में आपने निश्चित रूप से जो हासिल किया है वह यह है कि आप एक ऐसे क्षेत्र, दक्षिणी ध्रुव, पर पहुंच गए हैं जहां कोई और नहीं पहुंचा है तथा उस क्षेत्र का वास्तविक डेटा प्राप्त नहीं किया है। यह वास्तव में बहुत उपयोगी जानकारी है। इससे बाद के अभियानों को ज्ञान के संदर्भ में और उन गतिविधियों की योजना बनाने के संदर्भ में लाभ होगा जो आप उस क्षेत्र में करना चाहते हैं। उन्होंने इसरो द्वारा चंद्रमा से नमूने लाए जाने संबंधी मिशन शुरू करने की संभावना के बारे में भी बात की, लेकिन इस तरह का अभियान शुरू करने के लिए कोई समय सीमा नहीं दी।